आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question says आपके सामने क्या है, फोर टाइप्स ऑफ रिएक्शंस जो है वो आपको गिवन बिलो है in a particular order, right. आपको क्या करना है कि ये जो रिएक्शंस का आपको ऑर्डर गिवन है, इस ऑर्डर को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर जो आपको रिएक्शंस गिवन है उनको आपको क्या है सीक्वेंस में अरेंज करना है, right, to the reactions to which they belong, right. So देखो, कहने का मतलब है कि जैसे आपको गिवन है combination, double displacement, decomposition reaction, so ये जो ऑर्डर है इसी ऑर्डर में आपको लगाना है कि इनमें से आपकी कौन सी Combination होगी, कौन सी Double Displacement होगी, राइट। बट ध्यान आपको रखना है कि अगर आपसे पूछा गया कि फर्स्ट आपके पास Displacement है तो आपको सबसे पहले Displacement रिएक्शन ही आपकी ढूंढनी होगी अमंग these, right. सो देखो, अब अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ, सो आपके पास फर्स्ट क्या है, Displacement रिएक्शन, क्लियर। सो देखो, नाम से ही पता लग रहा है कि यहाँ पर आपके पास क्या Displacement होने वाली है, कोई ना कोई एलिमेंट एक दूसरे को डिस्प्लेस करेगा, राइट। सो ये एक ऐसी टाइप की रिएक्शन होती है जिसमें आपके पास क्या होता है कि एक एलिमेंट जो होता है वो दूसरे एलिमेंट को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से क्या कर देता है, बेसिकली डिस्प्लेस कर देता है, राइट। सो वो एलिमेंट जो दूसरे एलिमेंट को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से डिस्प्लेस करता है, it should be more reactive, clear. कहने का मतलब है, देखो अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ, सो ये रिएक्शन जो है वो आपकी क्या होगी, सी टाइप की होगी, बिकॉज इसमें आप देखोगे आपके पास क्या ए बी है plus C is giving C B plus A, right. So आप ये अज्यूम कर लो कि ये सी वो एलिमेंट है जो आपका ज्यादा रिएक्टिव है, फाइन, और ए बी आपकी, ए बी आपका बेसिकली क्या है, सॉल्ट सॉल्यूशन है। सो इसमें आप देखोगे कि सी जो मोर रिएक्टिव एलिमेंट है उसने ए बी के सॉल्ट सॉल्यूशन में से ए को क्या है डिस्प्लेस कर दिया, राइट, और आपका बना लिया सी बी, और ए, ए को डिस्प्लेस कर दिया तो ए आपका क्या है एज अ साइड प्रोडक्ट आपको देखने को मिलेगा एंड आपके पास सी बी प्रोडक्ट बन जाएगा, क्लियर। सो आप कहोगे कि सबसे पहले आपका आने वाला ऑर्डर में अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ, सो ऑर्डर में सबसे पहले आपके पास आएगा सी, क्लियर। अब हमारे पास नेक्स्ट क्या है आपकी Combination रिएक्शन, ओके। सो देखो नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा, Combination मतलब कंबाइन करेंगे यहाँ पर रिएक्टेंट्स बेसिकली आपस में, राइट, कंबाइन करके एक नया प्रोडक्ट बनाएंगे। सो ये आपकी क्या होगी, ए टाइप की होगी। इसमें आप देखोगे कि एक ए रिएक्टेंट और एक बी रिएक्टेंट, ये दोनों कंबाइन कर कर आपका एक नया प्रोडक्ट बना रहे हैं, that is A B, right. So combination के लिए आपका करेक्ट होगा, फिर ए ऑर्डर आएगा आपका, राइट। आप देखो नेक्स्ट आपके पास क्या है, Double Displacement रिएक्शन, राइट। सो देखो ये तो और भी आपकी सिंपल रिएक्शन होती है। Double Displacement में क्या होता है कि Double Displacement में क्या होता है कि आपके पास क्या होंगे, दो रिएक्टेंट्स होंगे, राइट, मतलब बेसिकली दो कंपाउंड्स आपको देखने को मिलेंगे और उसमें एटम्स होंगे वो एक दूसरे को क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं, राइट। कहने का मतलब है देखो आपके पास क्या ए सी है प्लस बी डी है gives A D plus B C, fine. इसमें आप साफ साफ देख सकते हो कि आपका क्या हो रहा है कि सी ने रिप्लेस करा डी को, राइट, सी ने डी को रिप्लेस करा और आपके डी ने क्या है सी को रिप्लेस करा, वाइस वर्सा हो रहा है। जब सी ने डी को रिप्लेस करा सो आपके पास बन गया बी सी, इजंट इट, और जब डी ने सी को रिप्लेस करा तो आपके पास बन गया ए डी, राइट। सो इस टाइप से रिएक्शन होती है। सो अब आपका जो नेक्स्ट ऑर्डर होगा उसमें आपका आ जाएगा यहाँ पर डी, फाइन। अब आपके पास आती है Decomposition रिएक्शन, फाइन। सो देखो अगर मैं बात करती हूँ देखो Decomposition रिएक्शन की, तो ये तो और भी सिंपल रिएक्शन है आपकी। Decomposition रिएक्शन में क्या होता है, एक ही रिएक्टेंट होता है वो आपका डिकम्पोज कर जाता है मोर देन वन प्रोडक्ट में, राइट। सो यहाँ पर आपका आंसर होगा कि आपके पास देखो एक ए बी रिएक्टेंट है, वो आपका डिकम्पोज कर रहा है ए में और बी में, राइट। अमंग दीज आप देख सकते हो ए बी जो है वो डिकम्पोज कर रहा है ए और बी में, एक ही रिएक्टेंट और वो डिकम्पोज कर रहा है मोर देन वन प्रोडक्ट में। सो ये रिप्रेजेंट कर रहा है Decomposition को, तो आपका नेक्स्ट ऑर्डर आएगा यहाँ पर बी। सो इसको देख लेते हैं C A D B, right. So option one आपका करेक्ट होने वाला है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।